हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही ब्यूटीफुल design आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसे आप ladies cardigan में, शॉल वगैरह में, baby sweater में और गर्ल्स के टॉप वगैरह में या श्रग में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे ऐड करेंगे तो बहुत सुंदर design है। देखिए कितना सुंदर design हमारा बनकर तैयार हुआ है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो ये तो देखिए फ्रेंड्स, ये design हमारा 1919 के मल्टीपल से बनता है, प्लस इसमें दो फंदे ऐड कर देने हैं, यानी कि आप 19 19 के मल्टीपल से फंदे लीजिए, प्लस इसमें दो फंदे और ऐड कर दीजिए, तो इस design को हम सेट कर सकते हैं। आप जितने भी फंदे में इसको बनाना चाहते हैं, आप 19 19 के मल्टीपल से फंदे लेकर इसमें दो फंदे ऐड कर दें। और ये design हमारा 14 रो का design है। यहाँ तक हमारी 14 रो बनती है, फिर से 14 रो यहाँ तक, फिर से आप ऐसे ही इसको बार-बार डालते जाएंगे तो ये design बहुत सुंदर है। और देखिए नीचे आप बॉर्डर डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। देखिए इसमें कटवर्क बिल्कुल बन रहा है। इसे या तो आप बॉर्डर एज अ बॉर्डर के तौर पर भी डाल सकते हैं, उसके बाद ऊपर दूसरा भी कोई design आप इसमें डाल सकते हैं। जो भी आप cardigan बना रहे हैं, जैकेट बना रहे हैं, टॉप बना रहे हैं, आप बॉर्डर इतना डालिए, फिर उसके ऊपर आप दूसरा design भी डाल सकते हैं। देखिए बॉर्डर के तौर पे भी बहुत सुंदर design है। तो चलिए इसको बना लेते हैं। ये देखिए इस सिलाई में मैंने नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट प्लस टू फंदे, यानी कि फोर्टी फंदे इसमें मैंने ऐड किए हुए हैं। चालीस फंदों में हमने इस design को बनाना है। और ये देखिए फर्स्ट रो हम उल्टी उल्टी बनाकर तैयार करेंगे। देखिए ये दो रो हमने उल्टी उल्टी बनाई हुई है, यानी कि चार रो हमारी उल्टी उल्टी बनेगी, सीधी तरफ से भी और उल्टी तरफ से भी। ये देखिए ये दो लाइंस हमारी आ रही है, एक दो, यानी कि चार रो हमने उल्टी उल्टी बनाकर तैयार करनी है। तो ये देखिए फर्स्ट रो स्टार्ट करते हैं। ये पूरी रो हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। ये देखिए ऐसे। इसको पूरा हमने उल्टा उल्टा बना लेना है, ताकि नीचे जो बेस होता है बॉर्डर वो हमारा उल्टा उल्टा काफ़ी अच्छा लगता है। इसलिए हमने चार सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनानी है, सीधी तरफ से उल्टी तरफ से दोनों से चार सिलाइयाँ हमने बनानी है।
तो ये देखिए, ये हमने फ़र्स्ट रो कंप्लीट कर ली है। फ़र्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। सेकंड रो भी हमने उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर लेनी है। तो चलिए इसको ऐसे ही पूरी रो हमने ऐसे ही बना लेते हैं। तो चलिए मैं इसको पूरी रो उल्टी उल्टी बनाकर इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। अब ये देखिए थर्ड रो थर्ड रो भी हमने उल्टी उल्टी बनानी है। इसको भी पूरी सिलाई हमने उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर लेनी है। तो चलिए इसको भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, पूरे उल्टी उल्टी बनाकर मैं कंप्लीट कर लेती हूँ थर्ड रो। देखिए फोर्थ रो, इसे भी हमने पूरे उल्टा उल्टा बना लेना है। तो चलिए इसको भी, इस रो को भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर फिफ्थ रो में मैं आपको दिखाऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चार सिलाइयाँ हमने बना ली है। अब चार सिलाइयाँ बनाने के बाद ये हमारी फिफ्थ रो है। फिफ्थ रो में देखिए हमने ये पूरी सिलाई सीधी सीधी बनाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए, ये पूरी रो हमने सीधी सीधी बना लेनी है। तो चलिए मैं इस रो को सीधा सीधा पूरा बना लेती हूँ। ये देखिए सिक्स रो सिक्स रो हमने पूरी उल्टी उल्टी बना लेनी है। जो रॉन्ग साइड है वो सारी सिलाइयाँ हमारी उल्टी उल्टी ही हमने बनानी है। ये पूरी रो हमने ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाकर तैयार कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड, छः सिलाइयाँ हमने कंप्लीट कर ली है। चार सिलाइयाँ हमने ये उल्टी उल्टी बनाकर और दो सिलाइयाँ एक सीधी और एक उल्टी बनाकर। तो अब देखिए ये हमारी सेवन्थ रो, सेवन्थ रो में हमने क्या करना है, एक फंदा हमने उतार लेना है, या आप सीधा बना लीजिए। और उसके बाद देखिए धागे को अपनी ओर करेंगे और दो फंदों का, दो फंदे ये देखिए लिए हैं, दो फंदों का एक करेंगे, यानी कि उल्टी तरफ से दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए फिर दो फंदों का एक करेंगे, तीन बारी हमने करना है। ये देखिए एक बारी हो गया, दो बारी दो फंदों का एक हो गया, अब ये तीसरी बार दो फंदे का एक कर लेंगे, यानी कि तीन बारी हमारा हो गया, दो दो फंदे में हमने दो का एक कर दिया है, ठीक है। अब क्या करना है कि धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब फिर से यहाँ जाली डालेंगे, ऐसे लपेटेंगे, ये देखिए ऐसे जाली डालेंगे और छः बारी हमने एक मतलब जाली डालनी है और एक फंदा सीधा बनाना है। तो ये एक बारी हो गया। अब ये दूसरी बार, ये देखिए एक फंदा सीधा, फिर जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा, तीन बारी हो गया, फिर जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा, चार जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, पांच जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, छः बारी हमने देखिए बना लिया है। ये देखिए एक फंदा सीधा बनाने के बाद एक, दो, तीन, चार, ये देखिए एक फंदा सीधा बनाने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे हमने बना लिए हैं। अब इसके बाद फिर से वही design हमने रिपीट करना है। देखिए दो फंदों का एक करेंगे, धागे को अपनी ओर करेंगे, छः बारी हमने दो का एक करना है। एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः बारी कर दिया है। देखिए अब यहाँ से देखिए, यहाँ से ये इन फंदों को छोड़कर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, उन्नीस फंदों का ये design है। इसी को हमने बार बार रिपीट करना है। यहाँ से हमने देखना है। अब फिर से हम स्टार्ट करेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाने के बाद फिर से जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। छः बारी करना है हमने ये। एक हो गया, ये दो हो गया, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, तीन हो गया, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, चार, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, पाँच, जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा, छः बारी हमने ये देखिए रिपीट कर लिया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब देखिए धागे को अपनी ओर करेंगे और यहाँ दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए अब देखिए आपके पास अगर देखिए फंदे ज़्यादा होंगे तो आप यहाँ पर छः बारी इसका तीन का एक करेंगे, ठीक है, जैसे हमने यहाँ पर किया था, क्योंकि आप बहुत सारे फंदों में जैसे बनाएंगे तो यहाँ पर फिर से हमने छः बारी ये जैसे हम दो का एक कर रहे हैं ना, ये हमने छः बारी करना है। अगर आपके पास देखिए लास्ट में इतने फंदे बचते हैं तो ये हम तीन बारी करेंगे। ये देखिए दो हो गया और तीन। इसी को आप बार बार रिपीट करते जाएँगे ना तो आपका design बनता जाएगा। और ये एक फंदा सीधा बना लेंगे लास्ट का। ये देखिए सेवन्थ रो हमने बना ली है, एट्थ रो हमने उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। रॉन्ग साइड में सारी रो उल्टी उल्टी ही हमने बनानी है। तो ये देखिए उल्टा उल्टा हम बना लेते हैं इसको पूरे रो को। जाली वाले फंदे भी सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेने हैं। तो चलिए इस रो को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको नाइन्थ रो में दिखाती हूँ आपको। अब ये देखिए नाइन्थ रो, नाइन्थ रो में क्या करना है, सेम जैसे हमने सेवन बनाई है सेम हमने नाइन भी बनानी है। एक फंदा सीधा बना लेंगे, धागे को आगे करेंगे, दो तीन बारी दो का एक करेंगे। ये देखिए एक बारी हो गया, अब ये दो, दो बारी दो का एक कर दिया, तो ये दो फंदों का फिर से दो का एक कर देंगे। ये तीन, तीन बारी हमने कर लिया। फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब फिर जाली डालते हुए छः बारी हमने ये बनाना है। एक हो गया, ये देखिए जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, दो जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, तीन जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, चार जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, पाँच जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा, छः, छः बारी हमने कर दिया। फिर धागे को आगे करेंगे और छः बारी अब दो का एक करेंगे। एक हो गया, दो और ये तीन, ये चार और ये पाँच और ये छः, ये देखिए छः। अब इसी को ही हमने बार बार रिपीट करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा उन्नीस फंदों का design है, सेम हमने वही रिपीट करते जाना है बार बार। अब धागे को पीछे करेंगे, फिर से वही छः बारी हमने जाली डालते हुए बनाना है। ये देखिए एक बारी फंदा सीधा बनाकर फिर जाली डालेंगे, फिर ये देखिए एक बारी काउंट करेंगे इसको, एक, फिर जाली डालेंगे, दो, फिर जाली डालेंगे, सीधा फंदा बनाएँगे, तीन, फिर जाली डालेंगे, सीधा फंदा बनाएँगे, चार, जाली डालेंगे, सीधा फंदा बनाएँगे, पाँच, जाली डालेंगे, सीधा फंदा बनाएँगे, छः, छः बारी हो गया। धागे को आगे करेंगे, फिर से तीन बारी दो का एक करेंगे, क्योंकि हमारे पास फंदे कम है तो हम तीन बारी करेंगे। अगर हमारे फंदे बहुत ज़्यादा हैं तो हम वही सेम रिपीट करते जाएँगे design को। ये देखिए तीन बारी दो का एक कर दिया, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा लास्ट में सीधा बना लेंगे। ये देखिए अब टेंथ रो हमने उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है, जैसे हमने एट्थ रो बनाई है। जाली वाले फंदे भी सारे फंदे उल्टे उल्टे ही बनाने हैं। इस रो को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। इलेवेंथ रो में मैं आपको दिखाऊंगी अब।
अब ये देखिए इलेवेंथ रो इलेवेंथ रो भी सेम सेवन्थ और नाइन्थ रो की तरह है। ये देखिए एक फंदा हमने ऐसे उतार लेना है, या आप सीधा बना लीजिए, फिर धागे को आगे करके तीन बारी दो का एक करेंगे, वही सेम रिपीट कर देंगे। एक हो गया, दो और ये तीन तीन बारी हो गया। अब फिर से देखिए जाली डालते हुए फंदे बनाएँगे। पहले एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, फिर उसके बाद जाली डालेंगे और ये एक फंदा सीधा बनाएँगे। एक हो गया, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, दो जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, तीन जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, चार जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, पाँच जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, छः। छः बारी रिपीट कर दिया। अब छः बारी हमने दो का एक भी करना है। धागे को आगे करेंगे, दो का एक कर देंगे, एक हो गया, दो, तीन, चार और ये पाँच और ये लास्ट में छः। छः बारी कर दिया दो का एक। धागे को पीछे करेंगे, फिर से वही सेम हमने रिपीट करना है डिज़ाइन। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइनटीन रो का डिज़ाइन, नाइनटीन फंदों का डिज़ाइन है। अब इसी को हमने फिर से वही रिपीट करना है, एक फंदा सीधा बना लेंगे, फिर देखिए जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, एक हो गया, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, दो, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, तीन, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, चार, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, पाँच, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, छः। छः बारी रिपीट कर लिया, फिर से वही तीन बारी दो का एक करना है, दो फंदों का एक कर दिया, एक, दो और ये लास्ट में तीन, और ये लास्ट वाला एज स्टिच इसको हमने सीधा बना लेना है। ये देखिए, देखिए इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई है। ट्वेल्थ रो हमने उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है, जैसे हमने एट और टेन रो को बनाया है। तो इसको रो को मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको थर्टीन रो में दिखाऊंगी। तो ये देखिए ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब हमने थर्टीन रो बनानी है। थर्टीन रो हमने पूरी रो सीधी सीधी बनानी है, एक फंदा उतार लेंगे और सारे फंदे हमने सीधे सीधे बना लेने हैं ऐसे। इस रो में कोई डिज़ाइन नहीं पड़ेगा, सिर्फ सेवन, नाइन और इलेवन में एक ही जैसा सेम रिपीट पैटर्न पड़ेगा और बाकी बहुत आसान डिज़ाइन है, एक बार में समझ में आ जाएगा। ये देखिए सीधा सीधा हमने पूरी रो बना लेनी है, इसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं डालना।
ये देखिए हमने पूरी रो कंप्लीट कर ली है। और देखिए फोर्टीन रो जो है वो उल्टी उल्टी हमने बना लेनी है। इसको भी पूरा हमने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है। और ये फोर्टीन रो का ही design है। इसी को आप बार बार रिपीट करते जाएँगे तो हमारा design आता जाएगा। तो चलिए इस रो को कंप्लीट करके मैं आपको फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारा फोर्टीन रो का design है। इसी को हम बार बार रिपीट करते जाएँगे, वन से लेकर हमने फोर्टीन तक बार बार रिपीट करते जाएँगे तो हमारा ये design बनकर तैयार हो जाएगा। तो और देखिए कितना सुंदर design बनकर तैयार हो जाता है। इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और इसे किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे डालेंगे, ladies और गर्ल्स के टॉप वगैरह में या आप शॉल वगैरह बना रही हो उसमें डालेंगे तो बहुत सुंदर design है और बहुत अच्छा लगता है। baby sweater में भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, मेरा बताने का आपको तरीका अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, नई वीडियो में मिलते हैं फिर से नए design के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.